तो चलिए दोस्तों लेकर आ चुके हैं आप सभी के लिए यहाँ पे क्लास टेंथ वालों के लिए रियल नंबर वास्तविक संख्या से दोस्तों जितने भी Objective Question पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। ये पार्ट नंबर थ्री है दोस्तों। इससे पहले मैंने कई सारे पार्ट आप लोगों के लिए अपलोड कर दिए हैं, तो आप लोग जाके देख सकते हो दोस्तों चैनल के प्ले लिस्ट में, ठीक है ना। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ और सारे क्वेश्चन बिहार बोर्ड के द्वारा जारी ऑफिशियल क्वेश्चन है दोस्तों और प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो जो भी छात्र मैट्रिक हैं दोस्तों तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और दोस्तों वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए, ठीक है ना, ताकि इसी तरीके से हम लोग जैसे न्यू वीडियो लोग रहूँगा नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलते रहेंगे। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन आपको वेबसाइट का लिंक है दोस्तों, जहाँ से आप लोग ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट कर सकते हो। हर एक सब्जेक्ट का आप लोग को मिल जाएंगे दोस्तों लिंक, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे स्टार का Study डॉट कॉम का, वहाँ से आप लोग काफ़ी सारे क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसी चैनल की मदद से आप लोग को हर सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी दोस्तों मैट्रिक बोर्ड छात्रों के लिए, ठीक है। दोस्तों थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, क्योंकि हम लोगों ने एक से तीस क्वेश्चन तक कर रखे थे, ठीक है ना। ये तीसरा पार्ट है दोस्तों, मैंने आप लोग को बताया ही एक सौ क्वेश्चन हम लोग हर एक सब, सब सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस करने वाले हैं। इसके बाद हम लोग मॉडल सेट का तैयारी करेंगे, उसके बाद फिर बी एस एस क्वेश्चन पे, मतलब एक एक क्वेश्चन आप लोगों को मैं रटवा दूंगा दोस्तों और प्रैक्टिस सेट करवा दूंगा, ठीक है, ताकि जो भी क्वेश्चन पूछा जाए बोर्ड परीक्षा में आप लोग डायरेक्ट बना को दोगे, ठीक है। अब कहा गया है कि इकतीस नंबर के रूट निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या, तो परिमेय संख्या का मतलब जो पूर्ण वर्ग हो दोस्तों, या फिर जो पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं। रूट अंडर थ्री एक अपरिमेय संख्या है, ये देखो रूट टू से रूट टू गया दो बटा में एक लिख सकते हैं तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा पी बटा क्यू, तो ये आपका परिमेय संख्या ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगी। और देख लेते हैं आगे, फोर प्लस रूट फाइव ये अपरिमेय संख्या, रूट अंडर सिक्स ये भी अपरिमेय संख्या है, तो इससे हमारा क्या आंसर आ जाएगा दोस्तों option number B, two root two by root two, root two से रूट टू गया, आपका बचा कितना दो। थर्टी टू का रूट अंडर टू है एक, तो रूट अंडर टू जो है दोस्तों एक अपरिमेय संख्या, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी के साथ चलेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कहा गया है कि एक बटा रूट अंडर थ्री किस प्रकार की संख्या है। तो देखो एक बटा root under three, root under three आ गया दोस्तों, तो ये आपका अपरिमेय संख्या हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे मत सोचना कि ये पी बाई क्यू के रूप में लिखा है तो परिमेय संख्या लगा देंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अपरिमेय संख्या। अगला यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा अपरिमेय संख्या है, तो अपरिमेय संख्या यहाँ पे देख लेते हैं कौन सा है दोस्तों, तो रूट अंडर चौंसठ बटा छत्तीस, तो यहाँ पे आठ का स्क्वायर बटा छः नौ पाँच और ये सात बटा आपका तीन। तो इनमें से कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो अपरिमेय है, और सारे ये क्या है आपका पूर्ण वर्ग है, तो ये सारे परिमेय संख्या थी। इसमें क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है ना, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कोई भी राइट नहीं होगा जो अपरिमेय संख्या, ये सारे क्या आपका परिमेय संख्या है। रूट अंडर चौंसठ का आठ हो जाएगा, रूट अंडर छत्तीस का छः, रूट अंडर इक्यासी का नौ, रूट अंडर पच्चीस का पाँच, रूट अंडर उनचास का नौ सात और रूट अंडर नौ का आपका तीन। तो ये सारे क्या आपका परिमेय संख्या है, इसको हम लोग छोड़ देते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि ग्यारह बटा पच्चीस का दशमलव प्रसार क्या है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है ग्यारह बटा पच्चीस का दशमलव प्रसार होता है। तो देखिए मैंने आप लोग को बताया था कि अगर कोई संख्या पी बाई क्यू के रूप का है और क्यू का मान अगर उसका गुणनखंड दो और पाँच के रूप का आ रहा है, लेकिन पी और क्यू में कोई भी कॉमन नहीं होनी चाहिए ना, उभयनिष्ठ नहीं होनी चाहिए, उभयनिष्ठ नहीं होनी चाहिए, और क्यू का जो गुणनखंड होगा वो दो और पाँच के रूप का होना चाहिए। तो ग्यारह बटा पच्चीस है, इसमें कोई भी कॉमन नहीं है, सही है। पच्चीस का आप लोग गुणनखंड निकालो कितना आएगा, पाँच पाँच, तो सिर्फ पाँच आया दोस्तों, और दो पाँच और दो के अलावा कुछ भी नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे दो के पावर जीरो आ जाएगा, है ना, दो के पावर जीरो लिख सकते हैं इसको हम लोग। तो पाँच और दो के पावर जीरो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका शांत दशमलव प्रसार हो जाएगा। देखिए जब भी कोई संख्या पी बाई क्यू के रूप का हो और पी और क्यू में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो और क्यू का वैल्यू दो और पाँच के गुणनखंड के रूप, चाहे दो आए या फिर पाँच आए या फिर दोनों आए, लेकिन दो और पाँच के अलावा अगर तीन आ गया दोस्तों, सात आ गया, ग्यारह आ गया, तेरह आ गया, ये सारे क्या हो जाएगा आपका अशांत दशमलव हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी के साथ चलेंगे, शांत दशमलव प्रसार। देखो ना अब फटाफट करोगे आप लोग, बताओ इसका आंसर सत्रह बटा चौदह का कोई भी कॉमन नहीं है बिल्कुल, तो इस चौदह का निकालो दोस्तों आप लोग गुणनखंड, तो दो गुने सात, देखो दो के अलावा सात आ गया तो ये आसान, डायरेक्ट मारोगे आसान। ग्यारह बटा पंद्रह का बताओ जल्दी से, इसका कोई भी गुण उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, कॉमन नहीं तो छोड़ देंगे, चलिए सही है, पी बाई क्यू के रूप का है। इसका गुणनखंड करेंगे नीचे वाला का तीन गुने पाँच, देखिए दो और पाँच के अलावा तीन आ गया दोस्तों, तीन जैसी आए अशांत मारेंगे, समझ में आ रही ना। काफ़ी अच्छा है दोस्तों ये कॉन्सेप्ट आपको समझने के लिए। कोई कई कई सारे छात्र होते हैं कि भाग देने लगते हैं, कटता है कि नहीं कटता है, ठीक है ना, उसमें थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा आप लोगों को, बंद तो जाएगी, लेकिन सभी अपना अपना जो है ना प्रैक्टिस किए रहते हैं कि मुझे ये आपका कई कई सारी इसकी विधि है निकालने का दशमलव प्रसार का, लेकिन मुझे जो आप लोगों को अच्छा लगता है दोस्तों बताने के लिए, बस यही लगता है कि पी बाई क्यू के रूप का आपका कोई भी संख्या हो और पी और क्यू में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो और क्यू का अभाज्य गुणनखंड अगर दो और पाँच के रूप का है, मतलब गुणनखंड दो और पाँच के रूप ये दो आए या फिर केवल पाँच आए या फिर दोनों आए, दो और पाँच के अलावा कुछ भी नहीं आनी चाहिए तो वो अशांत हो जाएगा, और अगर दो और पाँच आ गया तो वो शांत हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये ये दोनों क्या है, अशांत है दोस्तों आपका।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि पाई किस प्रकार की संख्या है। तो पाई दोस्तों बताया ही था कि अपरिमेय संख्या है। अब पाई का मान क्या होता है, बाईस बटा सात संभवतः लगभग। तो बाईस बटा सात कौन सी संख्या हो जाएगी? सर बोलोगे कि सर पाई एक अपरिमेय संख्या और पाई का मान ये है बाईस बटा सात, तो बाईस बटा सात भी अपरिमेय होगा? नहीं, बाईस बटा सात परिमेय संख्या हो जाएगी, ठीक है ना। अगला है दोस्तों कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो? भाई अनंत। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और ये लगभग लगभग देखो ना हर साल पूछा जाता है। अगला है दोस्तों कि three plus root under three, three minus root under three किस प्रकार, देखने से लग रहा होगा अपरिमेय, लेकिन ये हो जाएगा परिमेय दोस्तों, क्योंकि ये थ्री का स्क्वायर माइनस रूट अंडर थ्री का स्क्वायर हो जाएगा तो नौ माइनस तीन बराबर छः, तो छः बटा एक परिमेय संख्या है। इसको थोड़ा सा हल करोगे तो आ जाएगा। अगला है दोस्तों कि three plus two root five कौन सी संख्या है? तो ये अपरिमेय संख्या है दोस्तों, three plus two root five. Root under पंद्रह बटा तीन तो पाँच तिया पंद्रह, तो यहाँ पे रूट अंडर पाँच कौन सी संख्या, तो अपरिमेय संख्या। निम्नलिखित में से कौन विजातीय है, मतलब ये चार संख्या जो दिया गया दोस्तों कौन भिन्न है, चार चारों में एक भिन्न होगा और तीन सेम तरह के संख्या होंगे। तो देख लेते हैं दोस्तों, ये तीन बटा पाँच है पी क्यू के रूप में परिमेय, सोलह बटा चार है दोस्तों, तो ये आपका चार, तो चार बटा एक, पच्चीस बटा नौ ये भी परिमेय है, लेकिन ये root under two by five जो है दोस्तों ये आपका अपरिमेय संख्या हो जाएगा। तो यही विजातीय है, विजातीय का मतलब भिन्न है दोस्तों, इस चारों में से कोई एक भिन्न होगा और तीन सेम तरह के होंगे। ऑप्शन नंबर सी के साथ चलेंगे यहाँ पे। अगला है रूट अंडर पाँच एक संख्या है, तो रूट अंडर फाइव जो दोस्तों संख्या है ये क्या है आपका अपरिमेय संख्या, तो ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे अपरिमेय संख्या। अगला है दोस्तों कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सा है, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या की अगर बात करें दोस्तों तो आपका दो आ जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे यहाँ पे। अगला है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या की अगर बात करें दोस्तों हम लोग तो रूट अंडर ग्यारह गुना रूट अंडर ग्यारह ये आपका परिमेय संख्या हो जाएगा। बाकी जितने भी संख्या दोस्तों ये सारे अपरिमेय, क्यों? क्योंकि हम लोग कोई भी संख्या से अगर मल्टीप्लाई करते हैं दो बार तो ये रूट हट जाता है दोस्तों और ये सिर्फ ग्यारह बटा में एक, तो ये आपका क्या हो जाएगा, इसका मान ग्यारह हो जाएगा और ये परिमेय संख्या के रूप का हो जाएगी। अगला देखते हैं दोस्तों, कहा गया कि मौस ए और ए का मौस कितना होगा, तो काफ़ी सिंपल है दोस्तों। अगर दो संख्या मान लो है, है ना, तो इसका हमेशा दोस्तों जो मौस होगा दोस्तों वो कितना होगा, वो आपका जैसे मान लो कि एक कोमा एक है, ठीक है, दो कोमा दो है दोस्तों, तीन कोमा तीन है, चार कोमा चार है, मतलब जब भी दो सेम संख्या हो तो उसका मौसा सिर्फ वही संख्या हो जाएगी। ऑप्शन नंबर हमको यहाँ पे सी के साथ चलना है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं कि दो धनात्मक पूर्णांक क्या है दोस्तों, दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी के लिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर में जी आर का मान जो है वो जीरो के बराबर या फिर बड़ा है, लेकिन हमेशा बी से छोटा है। अब चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, आर जो है बी से बड़ा होगा बिल्कुल गलत, आर जो है जीरो से छोटा होगा बिल्कुल गलत, आर बराबर जीरो हो तो जाएगा लेकिन बड़ा भी तो हो सकता है ना, इसलिए सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि आर जो है रिमाइंडर वो हमेशा दोस्तों भाजक से छोटा होगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे यहाँ पे, इस डी मत लगाना क्योंकि डी में देखो ना यहाँ पे बराबर और इक्वल टू दोनों है, दोनों रहता तब सही हो जाता। ग्यारह point two three five six four जो है एक कौन सी संख्या है, तो जब भी रेकरिंग वाले सवाल आ जाते हैं दोस्तों, है ना, तो ये कौन सी संख्या आ जाती है बताओ। जब भी आपको ये रेकरिंग वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं तो ये कौन सी संख्या हो जाता है, तो वो आपका परिमेय संख्या हो जाता है। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एक आपका परिमेय संख्या, ठीक है, क्या हो जाएगा ये आपका एक परिमेय संख्या। ग्यारह point two three five six four के ऊपर रेकरिंग है, इसको अगर हटाएंगे दोस्तों तो बट्टा में तीन को नौ आएगा और फिर जीरो जो आ जाएगा डबल जीरो, है ना, फिर इसको पूरे में से एक, एक ग्यारह को घटाएंगे दोस्तों। तो इस तरह के प्रश्न आप लोग बनाए होंगे, तो जब इस तरह के प्रश्न पूछ जाएंगे और रेकरिंग रहेंगे दोस्तों तो हमेशा लगाना ये परिमेय संख्या होगा, ठीक है। और five point two three seven two जो है एक, ये भी आपको परिमेय संख्या हो जाएगी क्योंकि इसको हटाएंगे तो बट्टा में जीरो आ जाएगा। Three minus root under three क्या है दोस्तों, three minus root under three एक अपरिमेय संख्या है। अब इसको कैलकुलेशन करोगे दोस्तों तो क्या आएगा, देखो थ्री का स्क्वायर गुने टू गुने पाँच तथा थ्री का स्क्वायर गुने रूट टू का स्क्वायर गुने पाँच का महत्तम समावर्तक जो होगा, महत्तम समावर्तक मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है इस दोनों में, ठीक है ना, तो वो हम लोग को देखना है दोस्तों। तो क्या आ जाएगा बताओ, इसको महत्तम समावर्तक अगर आप लोग निकालोगे तो कितना आएगा, इसका आ जाएगा दोस्तों तीन का स्क्वायर यहाँ पे कॉमन है, है ना, और यहाँ पे दो कॉमन है और पाँच कॉमन है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है आपको बताओ यहाँ पे। तो सही उत्तर दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका 90 हो जाएगा, है ना। इसको थोड़ा सा हल करोगे तो ये 90 के बराबर आ जाएगी इसका महत्तम समावर्तक। तो ये आ जाएगा दोस्तों आपका, देखो थ्री का स्क्वायर गुने दो गुने पाँच, क्योंकि हाईएस्ट तो यही है कॉमन दोस्तों, है ना, दोनों में कौन सा कॉमन जो हाईएस्ट है तो यही ना। अब देखो दो का स्क्वायर और यहाँ पे दो के पावर एक है, तो ये तो कॉमन क्या है, दो के पावर एक ना, तो ये दो के पावर एक, फिर पाँच है दोस्तों तो पाँच लेंगे, तो पाँच दूनी दस, दस नब्बे नब्बे, ऑप्शन नंबर एक है। देखो इस तरह के प्रश्न काफ़ी बार पूछे गए दोस्तों, और मैं आपको आगे भी बताऊंगा ताकि आप लोग को अच्छी तरह के समझ में आ जाए। तो चलो दोस्तों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।